नमस्कार। gardening Aesthetics में आप सबका स्वागत है। बहुत दिनों बाद आज बाहर आने का मौका मिला। दिल्ली में एनसीआर में लगभग पाँच छः दिनों से जोरदार बारिश हो रही थी। मैं कहीं पढ़ रही थी कि 122 इयर्स का रिकॉर्ड टूटा है। 122 इयर्स पहले जनवरी के मंथ में इतनी ज़्यादा बारिश हुई थी जितनी कि इस बार हुई है। तो थोड़ा सा उस पर फूलों पर बारिश का असर पड़ता है और आपकी बर्ड्स खराब हो जाती हैं, आपके flowers खराब हो जाते हैं और प्लांट में थोड़ा ओवर वाटरिंग भी होती है, जिसकी वजह से प्लांट में तरह तरह के फंगस का और तरह तरह की डिजीजेस का, तरह तरह के पेस्ट का खतरा भी बढ़ जाता है। बहुत सारे सीजनल flowers पे उसका असर पड़ा है। थोड़ा सा फ्लावरिंग का जो सीजन है वो हल्का सा डिले हो गया है और थोड़ी अब जा करके जब आ, कल से थोड़ा सा बारिश से राहत मिली है तो फूलों का खिलना शुरू हुआ है और हम करीबन दो तीन महीना काफ़ी सारा हार्डवर्क करते हैं सो that कि जब फ्लावरिंग का सीज़न आए और पीक तक पहुँचे तब तक हमारे जो प्लांट्स हैं, जो flowers हैं, उनमें खूब जम के फ्लावरिंग हो। और बहुत सारे flowers अब धीरे धीरे खिलने लगे हैं और एक दिन मैं आपको अप, अपना अपडेट दूंगी कि अभी तक कितने flowers खिलना शुरू हो गए हैं, किस तादाद में खिल रहे हैं और किस तरह के फ्लावर, कौन-कौन से flowers खिल रहे हैं। आज हम बात करेंगे pansy की। pansy पर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ, पर मैं आज आपको एक सीक्रेट तरीका बताऊंगी थोड़े से समय में कि आप किस तरह से अपने pansies को बहुत ज़्यादा तादाद में खिला सकते हैं, उसमें बहुत बड़े-बड़े फ्लावर ले सकते हैं और एक साथ काफ़ी flowers ले सकते हैं। और स्पेशली अगर आप हैंगिंग बास्केट्स में pansy को लगाएंगे तो किस तरह से आप उनको मेंटेन करें। pansy एक थोड़ा डेलिकेट पौधा होता है और जब आप इसको लगाते हैं तो आपने मान लीजिए दस बारह प्लांट्स लगाए हैं तो उनमें दो तीन तो फंगस से, फंगल इन्फेक्शंस की वजह से खराब हो ही जाते हैं। तो इसलिए कौन सी ऐसी स्मार्टनेस रखें जिससे आपके मैक्सिमम प्लांट सर्वाइव कर जाएं, ग्रो हो जाएं और उनमें समय आने पर खूब बड़े-बड़े फ्लावर खिले। इनके फ्लावर के साइज किस तरह से आप बढ़ा सकते हैं और किस तरह से इनमें बहुत ज्यादा तादाद में बड़े-बड़े फ्लावर खिला सकते हैं, ये मेरा जो सीक्रेट तरीका है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत सारे लोग जो मेरे वीडियोस देखते हैं और उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी गुजारिश है कि प्लीज़ सब्सक्राइब तो करें ही, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें ताकि जो भी मैं gardening से जुड़े हुए अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। तो चलिए देर न करते हुए बात करते हैं pansies की।
हमारे यहाँ विंटर्स में जो हम flowers लगाते हैं उनमें pansy मुझे लगता है one of the most cute looking flower होते हैं और बहुत ही क्यूट लगता है इसका फ्लावर। छोटा सा ये फ्लावर सिर्फ पांच पेटल्स का होता है, पर ये जब बहुत ही अच्छे से खिल जाता है तो इतना ज़्यादा प्यारा, इतना खूबसूरत लगता है कि आप इसकी क्यूटनेस पे बिल्कुल फिदा हो जाते हैं।
pansy के जो फूल होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं और इनको जब आप बहुत गौर से देखेंगे तो आपको इनमें एक पपी डॉग का फेस दिखाई देगा।
और मुझे तो दिखाई देता है और मुझे लगता है कि अगर आपने भी कभी इस नज़रिए से नहीं देखा होगा तो आज ज़रूर देखिए। आप देखिए, ऐसा लगता है कि एक अच्छा सा क्यूट डॉग पपी है। पैंज़ी मेरे one of the most favourite flowers में से एक है और विंटर गार्डन में मैं इसको ज़रूर लगाती हूँ। स्प्रिंग में जब ये प्लांट अपने फुल ब्लूम पे होता है तो इसके पॉट्स, हैंगिंग बास्केट्स या आपने क्यारियों में लगाया हो, देखने में ये बेहद ही खूबसूरत, आकर्षक और इन्वाइटिंग लगता है। मगर पैंज़ी के संग बहुत सारे लोगों की ये शिकायत होती है कि बहुत ज़्यादा नहीं खिल रहा है, फूल बड़े छोटे-छोटे हो गए हैं और इसके साथ ही शुरुआत में इसके प्लांट्स काफ़ी सारे मरते भी हैं। क्यों मरते हैं? एक पैंज़ी के बारे में एक सीक्रेट जो एकदम समझ लेने का है कि पैंज़ी थोड़ा सा और सीजनल flowers के मुकाबले ज़्यादा सेंसिटिव प्लांट होता है और इसमें शुरुआती स्टेज में फंगल इन्फेक्शंस होने का डर बहुत ज़्यादा होता है, जिससे कि अगर आपने पाँच या छः प्लांट अगर लगाए होंगे तो उसमें एक दो प्लांट ज़रूर मर जाते हैं। अब इसको बचाने के लिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि सॉयल परफेक्ट होनी चाहिए। सॉयल में आपके जो सैंड की क्वांटिटी है वो जो आप नॉर्मल विंटर प्लांट्स लगा रहे हैं फ्लावरिंग, उनमें जितनी आप सैंड डालते हैं, माना कि अगर आपने उनमें तीस परसेंट सैंड डाली है तो पैंज़ी में आप पैंतीस से चालीस परसेंट सैंड यूज़ कीजिए, क्योंकि इस प्लांट को पानी भी रोज़ चाहिए और पानी रुकना भी नहीं चाहिए। जहाँ पानी रुका आपके प्लांट में फंगल इन्फेक्शन होने लगेगा। और बहुत सारी जगह पे आप पढ़ते होंगे कि पैंज़ी एक ऐसा फ्लावर है जो कि बहुत ही आराम से तीन से चार घंटे पाँच घंटे की धूप में भी हो जाता है। तो ये प्लांट में खूब अच्छे से फ्लावरिंग होती है। तो जिन लोगों के यहाँ बहुत ज़्यादा आठ आठ घंटे की धूप नहीं आती है तो आप पैंज़ी को लगाएं, हैंगिंग बास्केट में लगाएं या फिर क्यारियों में लगाएं, प्लांटर्स में लगाएं, इनमें अच्छे तादाद में फूल खिलेंगे। अब कुछ ऐसा सीक्रेट है जिसको कि मैं हमेशा पैंजीज के संग क्या अपने विंटर काफ़ी सारे flowers में आजमाती हूँ और पैंज़ी के लिए स्पेशली मैं ये करती हूँ कि मैं एक मैजिकल जो fertiliser कॉम्बिनेशन है उसको यूज़ करती हूँ, जिससे मेरे पैंज़ी के जो flowers होते हैं वो नॉर्मल से बड़े साइजेस के होते हैं और साथ ही साथ काफ़ी सारे होते हैं। धीरे धीरे जैसे ही अभी आप देख रहे हैं शुरुआत है, ये फर्स्ट ब्लूम इसमें हो रहा है। अब आगे जब आप दे को मैं कभी पिक्चर दिखाऊंगी, वीडियो डालूंगी तो आप देखिएगा कि धीरे धीरे करके ये इसमें जब मल्टीपल ब्रांचेज हो जाएंगी, जब ये प्लांट एकदम बुशी हो जाएगा तो इसमें इतनी ज़्यादा flowers होंगे कि लीव्स तो दिखाई नहीं देंगी, सिर्फ फ्लावर ही फ्लावर दिखाई देंगे और फिर वो भी फ्लावर भी खूब बड़े साइज़ के होंगे। तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि मैं कैसे क्या यूज़ करती हूँ जिससे ये flowers ऐसे होते हैं।
जब मैं प्लांट करती हूँ तब तो मैं ऑर्गेनिक मैन्योर खूब बढ़िया से यूज़ करती हूँ। लगभग 40 परसेंट के करीब मैं ऑर्गेनिक मैन्योर यूज़ करती हूँ, थर्टी थर्टी परसेंट के करीब मैं garden soil और सैंड यूज़ करती हूँ। मेरे यहाँ की जो garden soil है उसमें ऑलरेडी सैंड ठीक ठाक क्वांटिटी में होता है। अगर आपके यहाँ की मिट्टी चिकनी है तो आप तीस परसेंट से ज़्यादा सैंड यूज़ करें, पैंतीस से चालीस परसेंट तक यूज़ करें, सो that कि मिट्टी इतनी ज़्यादा वेल ड्रेन्ड और क्विकली वाटर को एब्जॉर्ब करने वाली हो जाए कि आपके पैंज़ी को बिल्कुल भी जो है वो नमी में रहना ना पड़े। क्योंकि जहाँ इस प्लांट में पानी इकट्ठा हुआ, इसकी रूट्स में पानी लगा, तुरंत ये प्लांट ख़राब हो जाएगा और इसकी फ्लावरिंग पे भी बहुत बुरा असर पड़ता है। इसलिए सबसे पहला जो प्रिंसिपल है वो तो ये है कि पानी को बहुत ही ज़्यादा वाइजली डालना है। पानी एकदम रुकना भी नहीं चाहिए, पर पानी रोज़ चाहिए। इसलिए आप नौ दस बजे के करीब इस प्लांट में वाटरिंग करें, शाम को मत करें, क्योंकि शाम को अगर पानी बना रहेगा तो फिर ये प्लांट को फ्रॉस्ट का नुकसान होगा। इसलिए सुबह सुबह पानी डाल दीजिए। मेरा जो सीक्रेट fertiliser है, जिसको कि मैं हैवी ब्लूम्स के लिए और बड़े साइज़ के फूलों के लिए पैंज़ी में यूज़ करती हूँ, उसमें एक चम्मच Micronutrient powder होता है, एक चम्मच उसमें Potash होता है और चार पाँच granules DAP के होते हैं। एक दिन पहले मैं मिट्टी को अच्छे से उसकी गुड़ाई करती हूँ, उसके बाद इस fertiliser को नेक्स्ट डे मॉर्निंग में इसको डालती हूँ, प्लांट में अच्छे से वाटरिंग करती हूँ और उसके बाद फिर लगभग एक महीने बाद मैं इस प्रक्रिया को पुनः और फिर से दोहराती हूँ, सो that पूरे के पूरे सीज़न में मैं ये लगभग दो से तीन बार ये प्रक्रिया करती हूँ ताकि मेरा प्लांट हेल्दी रहे, उसमें खूब बड़े-बड़े ब्लूम्स हों और काफ़ी सारे flowers एक साथ खिलें। एक बात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है ताकि flowers काफ़ी खिलें, नई ब्रांचेज निकलें और बड़ी तादाद में फ्लावरिंग हो, उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप स्पेंट flowers को रिमूव करते रहें बहुत ही रिलीजियसली, क्योंकि अगर आप स्पेंट flower रिमूव नहीं करेंगे और वो इस तरह की सीड पॉट्स बन जाएँगे और जब ये सीड पॉट्स डेवलप हो जाएँगी तो प्लांट में फ्लावरिंग ना के बराबर होने लगेगी, बंद हो जाएगी। इसलिए स्पेंट flowers को रिमूव करते रहें, सीड पॉट्स को ना बनने दें और फिर उसके बाद मेरे बताए हुए fertiliser को आप दो बार डालें। fertiliser को डालते समय ये ध्यान रखें कि प्लांट की रूट के पास, मेन स्टेम के पास इसको बिल्कुल नहीं डालें, क्योंकि DAP एक गर्म fertiliser होता है और वो प्लांट की रूट्स को, प्लांट के स्टेम को ख़राब कर सकता है। इसलिए इसको मेन प्लांट के जो स्टेम है उससे दूर डालें, यानी कि pot के चारों तरफ आप डाल दें, मिट्टी में अच्छे से मिला दें, खूब अच्छे से आप वाटरिंग कर देंगे तो जब पानी भर जाएगा तो ये जो fertiliser है ये खूब अच्छे से फैल जाएगा और धीरे-धीरे ये fertiliser रिलीज़ होता रहेगा और लगभग एक महीने तक इसके रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते रहेंगे। उसके बाद पुनः आप सेम प्रक्रिया को दोहराएँ और आप देखिएगा कि आपके pansies में खूब जम के फ्लावरिंग होगी, अबंडेंस में होगी, काफ़ी हेल्दी रहेगा आपका प्लांट और सीज़न में लास्ट तक ये फ्लावरिंग करता रहेगा।
बहुत सारे लोग जो मेरे वीडियोस देखते हैं और उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी गुजारिश है कि प्लीज़ सब्सक्राइब तो करें ही, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें ताकि जो भी मैं gardening से जुड़े हुए अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे।